अस्सलाम वालेकुम। देखिए कितना कलरफुल शरबत है ये। आज मैं बना रही हूँ sabudana sharbat. Sabudana खीर तो आप बहुत सारे खाई होंगे, लेकिन आज मैं बना रही हूँ sabudana का शरबत बना रही हूँ। हर रोज़दार के लिए बहुत हेल्थी रेसिपी है और सिंपल भी है। क्विक से आप ईजी ईजी से आप Ramzan में इफ्तारी के लिए बना सकते हो। बहुत हेल्थी है sabudana, इसका शरबत बनाई हूँ मैं आज। चलिए इसकी प्रोसेस देखते हैं। इफ्तारी के लिए बहुत सिंपल से टाइम से टाइम सेविंग रेसिपी है ये। इजी से आसानी से आप अपने घर में sabudana sharbat बना सकते हो। मैं इसके लिए एक छोटा सा बाउल ली हूँ, इसमें two spoon of custard powder को ऐड करती हूँ। थोड़ा सा दूध डालते हुए आप पानी में भी मिक्स कर सकते हो। मैं थोड़ा सा दूध डाल के मिक्स कर लेती हूँ इसको। लम्स नहीं है ना इसमें, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कस्टर्ड को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मैं। उसी तरह मैं sabja seeds को भी भिगो लेती हूँ और sabudana को भी बॉईल कर लेती हूँ। शरबत बनाने के लिए मैं दूध रख ली हूँ, हाफ लीटर Milk है ये। इसको बॉईल होने तक वेट करते हैं। एक साइड पे दूध को बॉईल कर लेते हैं और दूसरी साइड पे मैं sabudana को भी बॉईल कर लेती हूँ। आप देख सकते हो मैं sabudana को भी बॉईल कर लेती हूँ। Sabudana को मैं टेन मिनट्स के पहले सोक कर ली थी, ये अच्छे सोक हो गए थे। फिर मैं बॉईल कर लेती हूँ इसको। अच्छे से गल गए हैं, इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। Sabudana गलने में ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा, जल्दी से गल जाते हैं। इसको स्टोव ऑफ करके एक बाउल में निकाल लेते हैं। दूध अच्छे से बॉईल हो गया है। अभी मैं ऐड करती हूँ sugar को। आपके टेस्ट के हिसाब से sugar को ऐड कर लेना। Sugar मेल्ट होती ही मैं custard powder को ऐड कर लूँगी। दूध अच्छे से बॉईल होता है, sugar अच्छे से मेल्ट भी हो गई है। मैं मिक्स किए हुए custard powder को इसमें ऐड कर लेती हूँ।
थोड़ा सा ही custard powder डालना, ज़्यादा नहीं डालना। ज़्यादा custard powder ऐड करेंगे तो ये डेजर्ट बन जाएगा, फ्रूट सलाद टाइप डेजर्ट बन जाएगा ये। इसलिए थोड़ा सा ही कस्टर्ड को ऐड करना चाहिए शरबत के लिए। बस टेस्ट के लिए वेनिला फ्लेवर का custard powder को यूज़ करी हूँ मैं। इसको अच्छे से पका लेते हैं फाइव टेन मिनट्स के लिए। कस्टर्ड की रॉ स्मेल जाके अच्छे से कुक हो गया है। इसकी अभी तो वेनिला फ्लेवर की अच्छी स्मेल आती है। अभी स्टोव ऑफ करके इसको ठंडा कर लेते हैं। अब देख सकते हो मैं इसको स्टोव पर से उतार ली हूँ। अभी मैं इसको ठंडा करके रूम टेम्परेचर आने तक इसको ठंडा कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसे रेफ्रिजरेटर में एकदम चिल कर लूँगी। शरबत तो अच्छे से ठंडा हो गया है, आप देख सकते हो ये एकदम अच्छे से थिकनेस भी आ गया है जूस में। अभी मैं इसमें बचे हुए ingredients को ऐड करती हूँ। मैं इसको दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ जो सर्व करना है। मैं इसी बाउल में इसको ऑल ingredients को मिक्स कर लेती हूँ। क्यों मैं इसमें ऐड करती हूँ sabja seeds जो मैं पहले से ही भिगो के रख ली हूँ। फिर जो sabudana को बॉईल कर लिए थे वो sabudana को बॉईल करते ही इमीडिएटली आपको उसमें ठंडा पानी डालना है। ठंडा पानी नहीं डालेंगे तो वह स्टिकी स्टिकी हो जाते हैं। फिर मैं इसमें ऐड करती हूँ jellys जो मैं पहले से बना के रख ली हूँ। आपको jellys की रेसिपी चाहिए तो AUK Has Vlogs को चेक करना, आप उसमें देख लेना, आपको jellys की रेसिपी मिल जाएगी। ग्रीन कलर के jellys, yellow, red, green colour के 3 कलर के jellys को मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब देख सकते हो कितना कलरफुल है ये, कितना अच्छे से है। मैं इसको अभी से ही सर्विंग ग्लास में नहीं निकालती हूँ क्योंकि मुझे इफ्तारी के लिए टाइम बहुत सारा है, तभी मैं इसमें सर्व कर लूँगी। जब इफ्तारी का टाइम हो जाएगा तब मैं इसको सर्विंग ग्लास में निकाल लूँगी। बस मैं आपको दिखाने के लिए मैं इसमें एक बाउल में इसको सर्व करी हूँ। अब देख सकते हो कितना कलरफुल, सिंपल और इजी, आसानी से बन जाने वाला sabudana sharbat रेडी हो गया है। आप भी इफ्तारी में ट्राई करना ज़रूर। एकदम बाहर के सॉफ्ट ड्रिंक्स पीने से भी हेल्थी घर पे ही बनाया हुआ sabudana sharbat हो, जो भी शरबत बना के पीजिए, बहुत हेल्थी रहेगा। दिन भर हो, आपके जब भी टाइम मिलेगा इबादत करने की कोशिश करिए। आप ढेर सारी दुआएं कीजिए, सबके लिए दुआ कीजिए, आपके दुआ में हमें भी शामिल कीजिए।
आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। सिंपल और इजी रेसिपीज़ के लिए फॉलो कीजिए AUK Has Vlogs. Thanks for watching.